So hello guys, welcome back to another video, मेरा नाम है Rohan and आप देख रहे हो Techie R वैसे यार, comeback तो मैं कर रहा हूँ, so welcome तो यार आप लोगों को मेरा करना चाहिए and मैं अकेला comeback नहीं कर रहा, मतलब मेरे साथ-साथ comeback कर रहा है Nothing जी हां guys, Nothing अपने एक नए स्मार्टफोन के साथ Indian Market में लाउंच होने के लिए ready है जिसका नाम है Nothing 2A जी हां guys, बहुत ही जल्द Indian Market में Nothing का ये नया स्मार्टफोन लाउंच होने वाला है Flipkart के उपर इसका landing page already live हो चुका है बट वहां पर आपको specification देखने को नहीं मिलेगी वो बताने के लिए आपका भाई आया है and जादा से जादा यार यही February के मंत में आपको इस स्मार्टफोन Indian Market में देखने को मिल जाएगा and यार यह स्मार्टफोन का मतलब जो पहला डिवाइस आया था ना nothing one यह मुझे थबसे पसंद नहीं है अब तो जिन लोगों को फिर भी चलो कुछ पसंद था उस टाइम पे भी वो चीज भी इस डिवाइस में इन्होंने निकाल दी है इस डिवाइस का future इंडिया में क्या होगा discuss करेंगे इसी वीडियो में और यार launching से पहले ही इसके render से सामने आ चुक है जिस वाज़ास इसकी सारी specimen के बारे में चोटा सा review और इसकी pricing उसके बाद अप लोग अपनी रैकमेंट्स में जूर बिर देकर जाना यहां पर देखने में ही पता चल जाता है कि इस स्मार्टफोन में इस बार आपको वो ग्लिफ लाइट देखने को नहीं मिलेंगी बाकी बैक वैसे ही ट्रांस्पेरेंट रहने वाली है बट वो लाइट यहां पर मिसिंग हैं मतलब वो जगमक जगमक वाला फोन इसमें आपको इस पर देखने को नहीं मिलेगा मुझे वैसे वो पहले भी पसंद नहीं था बट जो लोग उस चीज की वज़ा से इसे पर चेस करते थे देखने में अच्छा लगता था उन लोगों के लिए भी यहां पर एक हलकी सी disappointment हो सकती है उसके लाबा डियल camera setup यहां पर आपको back side में देखने को मिल जाएगा front side पर यहां आपको मिलने वाला है एक center punch hole camera उसी के साथ में glass back रहने वाला है glass front होगा plastic का यहां पर आपको frame देखने को मिलने वाला है यहां पर मैं कहूंगा कि आपको इसमें decent सी look देखने को मिल जाती है और उसके लाबा यहां पर जो normal price point में हमें चीज़े मिलती है वह यहां पर आपको देखने को मिलती है अच्छी बात है कि dual speaker मिल रहा है बट यहां पर आपको headphone jack देखने को नहीं मिलेगा design के मामले में आप लोग को किया रहा है let me know in the comment section वो lights आप लोगों को चाहिए या mood off हो चुका है वो भी जरूर से बता कर जाना आगे बात कर लेते हैं यार इसकी display के बारे में so guys इसमें इस पर आपको मिलने वाली है एक 6.7 inch की full HD plus वाली display OLED का पैनल रहेगा जो की 10 bit का पैनल होने वाला है उसी के साथ में यहां पर आपको wide 1 L1 का support देखने को मिल जाएगा HDR10 की certification भी देखने को मिलने वाली है and guys यहां पर इसमें आपको 120 Hz का high refresh rate भी देखने को मिल जाएगा so display थोड़ी से आपको बड़ी लग सकती है but content watching में मज़ा आने वाला है gaming यहां पर आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी because refresh rate भी यहां पर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा आगे बात कर लोगा आपको अच्छा देखने को मिल जाता है and 50 Megapixel का ही यहां पर आपको स्केंडरी कैमरा मिलने वाला है जो की होने वाला है अल्ट्रा वाइड एंगल and OI इसका भी support इसके मेन कैमरा में आपको देखने को मिल जाएगा इन साथ में 4K पर 30fps पर आप recording भी कर सकते हो so दो कैमरा हैं दोनों ही काम के हैं front camera की बात करो 16 Megapixel का यहां पर आप इसमें आपको single camera देखने को मिल जाएगा front पर 16 Megapixel की selfie यहां पर आप click कर सकते हो बात कर लेते हैं battery and charging की so यहां पर आपको guys मिलने वाली है 5000 mAh के एक बड़ी सारी battery and साथ में 33 watt की charging को support करेगा यह phone but charger आपको box में देखने को नहीं मिलेगा so यार यह disappointment मतलब इनके साथ रहती है चलो 33 watt की charging दे रहे है ठीक है average मैं यहां पर कहूँगा because आज कल हमें काफी fast charging देखने को मिल जाती है so 5000 mAh के साथ में यहां पर आपको 33 watt की charging एक decent setup है but यार box में नहीं मिलेगा ना charger लग से purchase करना पड़ेगा आपको so यह यहां पर एक छोटी disappointment यहां पर और निकल कर आ जाती है बात कर लेते हैं यह performance को लेकर so यहां पर आपको मिलने वाला है MediaTek Diamond City की तरफ से 7200 वाला chipset अच्छा processor है already हम काफी phones में यह देख चुके है 4NM की fabrication की उपर है processor based है 2.8 GHz की peak clock speed के साथ में बाकी ARM Mali G610MC4 वाला GPU देखने को मिल जाएगा LPDDR3-1 वाली यहां पर आपको RAM देखने को मिल जाएगी यार performance को लेकर I don't think के जादों के दिकत प्रशानी आने वाली है बट यह भी नहीं के मतलब बहुत ही far भी आपको देखने को मिल जाएगा कि हाँ भी इस से पहले price में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है ठीक है मतलब के performance आपको अच्छी देखने को मिल जाती है जो की होने वाले है 8GB RAM और 128GB internal memory 8GB 256GB और 12GB प्लस 256GB internal memory pricing की बात करूँगा so almost यह iPhone आपको जोसका starting variant होगा 828 वो आपको देखने को मिल सकता है 27 से 28,000 रुपे की range में which is quite high आप लोगों की क्या रहे है बाखियर हाँ एक चीज़ मिस कर गे थे हम किसमें आपको Android 14 देखने को मिलेगा out of the box और उसी के साथ में यहाँ पर आपको nothing OS 2.5 भी देखने को मिल जाएगा so add free, bloat free आपको वो OS देखने को मिलता है user friendly है, easily use कर सकते हो मुझे तो actual में इसका interface भी पसंद नहीं है आप लोगों को कैसा लगता है जरूर से बता कर जाना बाकी यार मेरे से अगर पूछा जाए तो pricing is quite high मतलब ऐसा कुछ नहीं है जिसके लिए इतना जादा पैसा इसी के उपर pay किया जाए और भी यार competition में काफी सारे एच्छे phones आपको आपको बाक्स में देखने को मिल जाते हैं यहां पर एक छोटा सा इस फोन को लेकर disappointment हो सकती है वो ग्लिफ लाइट से आपको देखने को नहीं मिलेंगी उसके लावा यहां पर आपको बॉक्स में charger देखने को नहीं मिलेगा लुक भी आपको similar सी ही back पे वही transparent वाली ही देखने को मिलते हैं colors भी वही दिये गए हैं black and white वाले and display में भी कुछ extraordinary नहीं है cameras हा में कहूंगा कि rear camera आपको अच्छा देखने को मिलते हैं 50 और 50 Megapixel दो आपको cameras देखने को मिल जाते हैं performance भी हाप आपको pricing को accordingly अच्छी देखने को मिल जाती है but competition में भी similar performance आपको देखने को मिल जाती है so nothing के ऊपर इतना पैसा invest करना आप चाहोगे या नहीं बाकि मेरी राय में no I don't like this phone बाकि आप लोगों की क्या रहा है let me know in the comment section phone आप लोगों को कैसा लगा जरूर से बता कर जाना जब यह launch हो जाएगा hopefully इसी मंत में February में ही जब यह phone launch हो जाएगा क्या आप इसे purchase करना चाहोगे या नहीं let me know in the comment section बाकि वीडियो कैसे लगी है बाकि मैं मलता हूँ आप लोगों से अगली किसे और वीडियो में तब तक के लिए thanks for watching